मंदसौर अभिनंदन के सूर्यांश परिसर में कॉलोनी का गंदा पानी आ रहा रोड पर, क्षेत्र के लोगों ने किया प्रदर्शन, नहीं करेंगे मतदान, दी चेतावनी। मंदसौर वार्ड क्रमांक चार अभिनंदन क्षेत्र के सूर्यांश परिसर में क्षेत्र के रहवासियों द्वारा जमकर प्रदर्शन किया। महिला और पुरुषों ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि कई समय से कॉलोनी का गंदा पानी सड़क पर आ रहा है, क्योंकि क्षेत्र में नाली नहीं बनी हुई है। क्षेत्र के लोग काफी परेशान हो रहे हैं। क्षेत्र की महिलाओं ने मीडिया से चर्चा करते हुए आरोप लगाया कि यह जो गंदा पानी रोड पर आ रहा है, वो ही पेयजल पाइपलाइन में नलों के माध्यम से घरों में भी आ रहा है, तो कैसे गंदे पानी को पिया जाए? इस गंदे पानी को पिएंगे तो बीमार हो जाएंगे। इसलिए कई बार जिम्मेदारों को शिकायत की गई, नेता से लेकर अधिकारी को भी शिकायत की गई, लेकिन किसी ने सुनवाई नहीं की। इतना ही नहीं, मंदसौर नगर पालिका सीएमओ से लेकर कलेक्टर गौतम सिंह, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को भी सीएम हेल्पलाइन में शिकायत की गई, पर इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया गया। सूर्यांश परिसर में घर पर बेटी जो अपने मम्मी पापा के यहाँ आई हुई है, उस बेटी ने भी आरोप लगाया कि मंदसौर के कलेक्टर को भी शिकायत की गई थी तो उनके द्वारा ही मुझ पर ही भड़कना शुरू कर दिया, कहा कि आप खुद क्यों गंदे शहर में आए हो। इस तरह का आरोप भी लगाया गया है। क्षेत्रवासी द्वारा मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि परिसर में किसी भी नेताओं को आने की कोई जरूरत नहीं है और जो यहाँ से पार्षद वोट लेकर चले जाते हैं, जीत जाते हैं और एक बार भी पलट कर नहीं आते। इसलिए हम लोगों ने विचार किया है कि हम चुनाव का बहिष्कार करेंगे और मतदान नहीं किया जाएगा। इस तरह का भी मीडिया से चर्चा करते हुए चेतावनी दी है और कहा कि क्षेत्र में चुनाव का बहिष्कार है, इस तरह के यहाँ पर बोर्ड भी लगाए जाएंगे। अब देखना यही होगा कि जिम्मेदार अभी भी आंखों पर पट्टी और कानों में रुई डालकर बैठे रहेंगे या क्षेत्र के लोगों की समस्याओं का निकाल करेंगे। मंदसौर शहर में जगह जगह पर गंदगी पसरी हुई है, पर जिम्मेदार कोई ध्यान नहीं दे रहे। बस स्वच्छता सर्वेक्षण की जब टीम आती है तब पूरे शहर को दुल्हन की तरह तैयार कर दिया जाता है और साफ कर दिया जाता है, और जैसे ही स्वच्छता सर्वेक्षण की टीम यहाँ से चली जाती है उसके बाद मंदसौर की सड़कों से लेकर गली मोहल्ले पूरी तरह बदसूरत हो जाते हैं।
वार्ड नंबर चार सत्यनारायण बामनी का क्षेत्र है और यहाँ पर मैंने कलेक्टर महोदय, सीएमओ महोदय और विधायक महोदय सभी को अवगत कराया कि नालियों का इस तरीके से हाल है कि यहाँ पर नालियाँ बनाना अति आवश्यक है और इस पानी का जाने का रास्ता कहीं नहीं है। उसके बावजूद भी विधायक जी ने कहा हाँ आके मैं देख लूँगा, मना नहीं करा। सीएमओ साहब आके देख के चले गए और इन कालियों कॉलोनी में नालियाँ बनाने का कोई अधिकार। जब ये कॉलोनी अप्रूव्ड है, टीएनसी डाइवर्शन, जब विनोद उकावत इस कॉलोनी को लेके आपके पास नगर पालिका में कागज आया था, तब आप क्या कर रहे थे? आपने इस कॉलोनी का नालोनी नालियों का रास्ता नहीं देखा? इस विनोद उकावत जब भी जाए इनके पास पचास हज़ार की गड्डी देवे, ये चुप हो गए नगर पालिका वाले, हटवाड़िया जी और जो भी है नगर पालिका वाले। ये ये कौन सा काम है?
है? और ये रोडों पे पानी निकल रहा है।
अरे बोलो मत यार।
हम ये चाह रहे हैं कि इस नाली का पानी निकासी बनाई जाए, ना कि सफाई कर्मी चाहिए हमें। हमें इन नालियों का रास्ता चाहिए पानी जाने का।
मांगे पूरी नहीं हुई
मांगे अगर नहीं पूरी हुई तो इस कॉलोनी के अंदर किसी नेता को आने नहीं दिया जाएगा और चुनाव का बहिष्कार किया जाएगा।
कोई जाएंगे
बोर्ड लगा देंगे गेट के बाहर, कोई नेता लोग अंदर नहीं आएगा।
ठीक है।
है ना, पूरी कॉलोनी का पानी हमारे घर के इधर इकट्ठा होता है, पूरी कॉलोनी का। सारी कॉलोनी वाले को दिक्कत है, लेकिन हमारे उधर क्या है कि है ना, घर के बाहर पानी आ रहा है।
हमारी पूरी कॉलोनी की नहीं बोलेगी।
तो हम तो क्या है कि छः महीने साल भर में एक बार आते हैं, तो यहाँ के हमारे बच्चे बीमार हुए इन नालियों के पानी में इधर उधर, हम इनको कितना रोकेंगे, कहाँ रोक के कहाँ रोकेंगे। कलेक्टर को बोला, सीएमओ को बोला, इतनी बार हमने चक्कर लगाए, छोटे छोटे बच्चों के साथ कलेक्टर ऑफिस गए हैं, पास थोड़ी है, दो दो घंटे हमने वहाँ पे इंतज़ार किया है। ऊपर से कलेक्टर बोलते हैं कि ना तुम्हारा शहर गंदा है तो तुम किस लिए आए हो यहाँ पे, शहर गंदा है तो करवाइए।
क्या सी हेल्पलाइन करी थी आपने?
वन एट वन पे हमने कंप्लेन करी है, बहुत बार कंप्लेन करी है, एक बार नहीं करी है। उसके बाद भी हमें कोई सही ढंग से रिप्लाई नहीं मिल रहा है उनका।
आगे क्या कदम है आपका?
आगे ये है कि अभी आने वाले वोट सारे कॉल, मैं तो यहाँ नहीं रहती हूँ खैर, पर कॉलोनी वाले हैं तो ये तो वोट नहीं देंगे ना फिर।
ठीक है।
मैं सूर्यांश परिसर कॉलोनी की रहवासी हूँ और यहाँ पर जब से अब हम लोग आए हैं, आज तीन साल हम लोगों को हो गए हैं, ये नालियों का पानी निकासी नहीं होने के कारण इतना बाहर रोड पे आ रहा है कि अब अब तो हमारा बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। और यही पानी सारा नालियों के कारण हमारे ना नलों के कनेक्शन में जा रहा है। अब वो गंदा पानी हम लोग कैसे पिएँ? ये तो मतलब नगर पालिका को सोचना चाहिए। अगर वो नगर पालिका नहीं सोचती है तो फिर हमारे यहाँ चुनाव में आने के लिए उनका कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि पूरी कॉलोनी, बल्कि आसपास की भी जो कॉलोनियाँ हैं, हम तो उन्हें भी कहेंगे कि वो उन्हें वोट नहीं दें। उन लोगों को हम लोग चुनते किस लिए हैं कि वो हमारा काम करें। अगर वो काम नहीं कर सकते तो उनकी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है।
क्या नाम आपका?
कशिश धीरवानी।
Thank you.